Hi everyone, welcome back to my channel. दोस्तों आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ एक साथ तीन प्रोडक्ट का। ये है Good Vibes के rosehip skincare product. और प्रोडक्ट है rosehip hydrating glow face wash, rosehip radiant glow face serum और rosehip hydrating glow face cream. ये तीनों ही प्रोडक्ट Good Vibes के rosehip सीरीज में शामिल हैं और ऐसा दावा किया जाता है कि ये आपके स्किन को न केवल हाइड्रेट करते हैं बल्कि आपके स्किन को ग्लोइंग बनाते हैं। तो आज के इस वीडियो में बात होने वाली है इन्हीं तीनों प्रोडक्ट का। मैं इन प्रोडक्ट को लगातार एक महीने से भी ज़्यादा टाइम से यूज़ कर रही हूँ। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि क्या यह प्रोडक्ट सच में स्किन को ग्लोइंग बनाते हैं, इनकी पैकेजिंग, इनका रिजल्ट और किस स्किन टाइप पर ये प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा वर्क करते हैं। तो करते हैं एक साथ तीनों प्रोडक्ट का रिव्यू, चलिए शुरू करते हैं। ये है Good Vibes के वह तीनों प्रोडक्ट जिनको मैं एक महीने से ज़्यादा टाइम से यूज़ कर रही हूँ और एक का तो मैंने दूसरा पैक मंगवा भी लिया है। बात करते हैं Face wash के बारे में। तो ये है Good Vibes का hydrating glow face wash, rosehip, no parabens है, नो Mineral Oil है, No Animal Testing है। तो यह पाँच दो हज़ार तेईस में बनाया गया है और दस दो हज़ार पच्चीस तक चलेगा। सेल्फ लाइफ बहुत ही अच्छी है। यह मिलता है आपको दो सौ पैंतीस रुपये में और इसकी क्वांटिटी है एक सौ बीस एम एल और पर्पल पर ऑफर चलते रहते हैं, ये आपको एक सौ पचहत्तर रुपये में आराम से मिल जाएगा। तो चलिए बात करते हैं कि इसमें क्या-क्या क्लेम किए गए हैं। A miracle fruit loaded with vitamin and bioactive that's rosehip. It's gently foam away dirt from pores, leaving your skin quickly clean, hydrating and radiant. तो इसमें यह बताया गया है कि यह बहुत ही जल्दी आपकी स्किन की गंदगी को अच्छे से साफ कर लेता है और आपके स्किन को हाइड्रेट करता है। बात करते हैं कि इस Face wash को प्रयोग करने का सही तरीका क्या है। तो सबसे पहले हमें अपने हाथों को थोड़ा सा भिगा लेना है। उसके बाद Face wash की थोड़ी सी क्वांटिटी, क्योंकि यह थोड़ी सी क्वांटिटी में बहुत अच्छा वर्क करता है, तो इस Face wash की थोड़ी सी क्वांटिटी लेनी है और अपने चेहरे पर एक सा मिला के हल्की मसाज करनी है और उसके बाद नॉर्मल वाटर से अपने चेहरे को अच्छे से धो लेना है। करते हैं इस Face wash के रिजल्ट के बारे में। मैं इसे एक महीने से भी ज़्यादा टाइम, लगभग दो महीने से मैं इसे लगातार प्रयोग कर रही हूँ और यदि आप ये कहें कि केवल Face wash के लगाने से आपकी स्किन ग्लोइंग होने लगेगी, बिल्कुल गलत है। केवल Face wash को यूज़ करने से कोई भी फर्क नहीं पड़ता है चेहरे पर। हाँ, यह आपके चेहरे की गंदगी को बहुत अच्छे से साफ करता है, बहुत ही अच्छे से हाइड्रेट करता है। इसको यूज़ करने के बाद आपको अपने चेहरे पर बिल्कुल भी रूखापन नहीं लगेगा, बिल्कुल भी ड्राइनेस नहीं लगेगी। बहुत अच्छे से आपकी स्किन को साफ कर देता है, लेकिन यह आपके स्किन को ग्लोइंग नहीं बनाता है। तो चलिए बात करते हैं दूसरे प्रोडक्ट के बारे में। यह है Good Vibes का rosehip radiant glow face serum, no sulphate, no parabens और इसमें भी Animal Testing नहीं की गई है। और यदि इसकी बात की जाए, यह आपको मिलता है दस एम एल और पर्पल पर यह आपको एक सौ नब्बे, एक सौ अस्सी रुपये तक का आराम से मिल जाता है। तो चलिए बात करते हैं कि इसमें क्या क्लेम किया गया है। A miracle fruit loaded with vitamin and bioactive that rosehip, all its goodness is packed into the glow restoring non greasy serum, go on be the brightest spark. यानी कि यह Non Greasy serum है, लेकिन मैंने इसको यूज़ किया है और मैंने कई सालों से इसे लगातार यूज़ किया है, तो मैं जानती हूँ ये बिल्कुल भी लाइट वेट सीरम नहीं है, ये थोड़ा सा आपके चेहरे पर हैवी हो जाता है। तो चलिए बात करते हैं सीरम के टेक्सचर की। तो।
तो ये हमारे स्किन पर जो है एब्जॉर्ब होने में थोड़ा सा टाइम लेता है। तो यह एक ऑयल बेस्ड सीरम है। तो यदि बात करें इस सीरम को लगाने का सही तरीका क्या है, सबसे पहले अपने चेहरे को अच्छे से वॉश कर लेना है। उसके बाद चार से पाँच ड्रॉप को अपने चेहरे पर सीधे ही एप्लीकेटर की हेल्प से रख लेना है। उसके बाद आपको अपनी फिंगर की हेल्प से हल्की सी मसाज करनी है। उसके बाद अपनी इन फिंगर की हेल्प से अपने चेहरे पर इस सीरम को पुश करना है। क्योंकि यह सीरम जो है वह लाइट वेट सीरम नहीं है, इसलिए यदि आप थोड़ा सा अपने चेहरे को पुश करेंगे बहुत ही अच्छा वर्क करेगा आपकी स्किन पर। तो इस तरह इसको एक मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है और इसके बाद आपको किसी भी क्रीम का यूज़ कर लेना है। हम बात करें कि यह Face Serum किस स्किन टाइप के लिए बेस्ट है, तो यह ड्राई स्किन के लिए और नॉर्मल स्किन के लिए बहुत ही अच्छा वर्क करता है। लेकिन विंटर सीजन में ये ऑल स्किन टाइप के लिए यूजेबल है, क्योंकि यदि आपकी स्किन ड्राई होती है विंटर सीजन में तब आप इस सीरम को ज़रूर प्रयोग करके देखिए, बहुत ही अच्छे से हाइड्रेट करता है, मॉइस्चराइज करता है और आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाता है। बात करते हैं तीसरे प्रोडक्ट की, ये है Good Vibes का hydrating glow face cream rosehip. ये भी No Parabens है, नो Mineral Oil है। ये मिला है हमें दो सौ सत्तर रुपये में और इसकी क्वांटिटी है पचास ग्राम और ये तीन दो हज़ार तेईस में बना है और दो दो हज़ार पच्चीस तक चलेगा। तो करते हैं इस क्रीम को ओपन। ओपन करने पर यह क्रीम आपको पिंक कलर का कुछ इस तरह से मिलता है और इसके फ्रेग्रेंस की बात की जाए बिल्कुल रोज़ की तरह है। Face Serum की भी एकदम रोज़ की तरह है। यदि हम बात करें इस क्रीम के टेक्सचर की, बहुत ही अच्छा टेक्सचर है, लेकिन थोड़ा सा आपके स्किन पर आपको हैवी लग सकता है यदि आपकी ऑयली स्किन है। लेकिन यदि आपकी ड्राई स्किन है, आपकी नॉर्मल स्किन है, तब यह क्रीम आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। तो यदि हम बात करें इसके टेक्सचर की, मीडियम टेक्सचर है, ना ही बहुत ज़्यादा लाइट वेट है, ना ही बहुत ज़्यादा हैवी है। बात करते हैं कि इस क्रीम को लगाने का सही तरीका क्या है। तो सबसे पहले अपने चेहरे को अच्छे से वॉश कर लेना है। उसके बाद अपने चेहरे पर इस क्रीम को रख लेना है और अपनी फिंगर की हेल्प से एक हल्की मसाज करनी है और मसाज करने के बाद थोड़ी देर के लिए हमें छोड़ देना है। तो बात करते हैं इस क्रीम के रिजल्ट की। यह क्रीम सच में आपकी स्किन को बहुत अच्छे से ग्लोइंग बनाता है। बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल क्रीम है। डेली में प्रयोग करने के लिए, रोजाना प्रयोग करने के लिए बहुत ही अच्छा क्रीम है। आप इस क्रीम को यूज़ करेंगे, आपकी स्किन बहुत अच्छे से हाइड्रेट रहेगी, मॉइस्चराइज रहेगी और थोड़ा सा ग्लो भी आएगा। और बात करते हैं कि किस स्किन टाइप पर बहुत अच्छा वर्क करती है यह क्रीम। तो यह ड्राई स्किन पर बहुत ही अच्छा वर्क करती है, नॉर्मल स्किन पर अच्छा वर्क करती है, लेकिन विंटर सीजन में आपका स्किन टाइप जो भी हो आप आराम से इस क्रीम का प्रयोग कर सकते हैं। बात करते हैं कि आप इन तीनों प्रोडक्ट को एक साथ कैसे प्रयोग कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें इस Face wash की हेल्प से अपने चेहरे को अच्छे से वॉश करना है। तो हमें अपने चेहरे को सुखाने के बाद यूज़ करना है Face Serum का। तो Face Serum की चार से पाँच बूंदों को अपने चेहरे पर लेना है। उसके बाद अपने फिंगर की हेल्प से एक हल्की मसाज करनी है और मसाज करने के बाद अपने फिंगर की हेल्प से अपने Face Serum को अपनी स्किन पर हल्का सा पुश करना है। लगभग एक मिनट में rosehip Face Serum हमारे चेहरे पर बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है। तो उसके बाद हमें प्रयोग करना है Face cream का। थोड़ी सी मात्रा में अपने चेहरे पर Face cream को रख लेना है और अपने फिंगर की हेल्प से इसे बहुत अच्छे से मसाज करके मिला लेना है और एक परत के टाइप हमें अपने Face Serum के ऊपर बना लेनी है और थोड़ी देर तक के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। तो इन तीनों प्रोडक्ट को आप एक साथ यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि हमें Face Serum और Face cream को हमेशा एक साथ क्यों प्रयोग करना चाहिए। तो Face Serum जो होते हैं उनमें छोटे-छोटे पार्टिकल हो जाते हैं जो कि बहुत ही जल्दी हमारी स्किन से उड़ जाते हैं, जैसे कि केरोसिन वगैरह होता है। तो इसलिए हमें अच्छे Face cream का Face Serum के बाद ज़रूर यूज़ करना चाहिए। तो आप कोशिश कीजिए कि आप जिस Face Serum को यूज़ कर रहे हैं उसके बाद उसी क्रीम को यूज़ करें। जैसे कि यदि आप विटामिन सी Face Serum को प्रयोग कर रहे हैं तो कोशिश कीजिए कि विटामिन सी क्रीम का उसके बाद प्रयोग करें। यदि आप rosehip Face Serum का प्रयोग कर रहे हैं तो कोशिश कीजिए कि rosehip Face Cream का ही प्रयोग करें। ऐसे ही बहुत सारे Face Serum हैं, उनके क्रीम भी बनाए गए हैं, तो दोनों को यदि आप एक साथ यूज़ करेंगे तो ये दोनों ही मिलकर बहुत ही अच्छा वर्क करते हैं आपकी स्किन पर। तो आप चाहें तो इन तीनों प्रोडक्ट को पर्पल से या अमेजोन वगैरह से परचेज कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। तो यदि आपकी स्किन एकदम ड्राई सी लगी रहती है, आपकी स्किन पर बिल्कुल भी ग्लो नहीं है और आप चाहते हैं कि आपकी स्किन पर ग्लो आ जाए, ड्राइनेस खत्म हो जाए और थोड़ी सी आपकी स्किन टोन भी सुधरे, तो आप इन तीनों प्रोडक्ट का आराम से प्रयोग कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल है और आपकी स्किन को ज़रूर ग्लोइंग बनाएंगे। तो यह था आज का मेरा यह वीडियो। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आने पर प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.